मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology more than 20 years. आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं follicular monitoring होता क्या है, ये करना क्यों ज़रूरी है और ये हम कैसे करते हैं। अक्सर हम कंसीव करने की कोशिश में हॉस्पिटल में अंडे की जांच करने के लिए जाते हैं। यूजुअली हम देखते हैं अंडा तैयार होना शुरू हुआ है क्या, वो कितने साइज पे फूट रहा है और हमारा Ovulation कब हो रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो सोनोग्राफी के माध्यम से हम देखते हैं वो अंडा रहता नहीं है, वो फॉलिकल रहता है। तो हम जानेंगे ये फॉलिकल होता क्या है। ये फॉलिकल एक फ्लूइड फिल्ड सैक यानी कि पानी से भरी एक छोटी सी सैक रहती है जिसमें अंडा रहता है। वो अंडा इतना छोटा सा रहता है कि वो आंखों से दिखाई नहीं देता, वो सोनोग्राफी से दिखाई नहीं देता। वो सिर्फ 120 माइक्रॉन्स का होता है, इसीलिए हम सोनोग्राफी के माध्यम से अंडा देख नहीं सकते। लेकिन ज़रूर हम फॉलिकल की ग्रोथ देख सकते हैं और उससे हम पता कर सकते हैं कि हमारा Ovulation कब होने वाला है। हर स्त्री के शरीर में दो अंडाशय होते हैं। ये दो अंडाशय गर्भाशय के दोनों तरफ रहते हैं। एक अंडाशय बाईं तरफ, एक दाईं तरफ रहता है। ये अंडाशय में छोटे-छोटे एक सेल्स रहते हैं, इनको छोटे Follicles कहा जाता है। जब मासिक स्राव शुरू होता है तब ये छोटे-छोटे Follicles बड़े होने की कोशिश में लग जाते हैं। सातवें आठवें दिन तक उनमें से सिर्फ एक या दो फॉलिकल थोड़े बड़े हो जाते हैं और बाकी सारे जो बड़े होने की कोशिश कर रहे हैं वो झड़ जाते हैं, degenerate हो जाते हैं। जो एक या दो फॉलिकल बड़े होना शुरू हो जाता है इसको हम डोमिनेंट फॉलिकल बोलते हैं। ये डोमिनेंट फॉलिकल अपने शरीर में FSH and Estrogen ये दोनों जो हार्मोन्स रहती है उनके सहारे बड़े होना शुरू हो जाता है। जब ये फॉलिकल 16 टू 21 तक पहुंचते हैं तब वो मैच्योर हो जाते हैं और वो फट जाते हैं। इस, इस प्रक्रिया को हम Ovulation बोलते हैं। और ये Ovulation के दरमियान एक छोटा सा अंडा शरीर से बाहर आता है और वो फैलोपियन ट्यूब वो अंडा कैप्चर करती है। अभी हम जानेंगे ये follicular study क्या होता है, वो कैसे करते हैं। Follicular study सोनोग्राफी के माध्यम से करते हैं। सोनोग्राफी ये एब्डोमिनल सोनोग्राफी यानी कि पेट से होती है और कभी-कभी ये सोनोग्राफी योनिमार्ग से होती है, उसको ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी कहते हैं।
जो पेट से हम सोनोग्राफी करते हैं, इसके लिए पेशाब की थैली भरी रहना बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है, लेकिन पेट से की हुई ये follicular study इतनी एक्यूरेट होती नहीं है। तो हम वजाइनल रूट यानी कि योनि मार्ग से जो सोनोग्राफी करते हैं उसको ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आइए हम जानेंगे ये follicular study हम क्यों करते हैं। ये follicular study से आपके डॉक्टर को पता चलता है कि हमारे फॉलिकल की ग्रोथ कैसी हो रही है और ये कब फूटने वाला है। और जब ये फॉलिकल फूट जाता है और अंडा बाहर आ जाता है, जिसे हम Ovulation कहते हैं, उसके बारे में भी डॉक्टर को पता चलता है। इसके साथ ही गर्भाशय की अंदर की परत यानी कि अस्तर कैसा है, अंडाशय में कुछ सिस्ट है क्या या गर्भाशय में कुछ गठान है क्या, इसके बारे में भी डॉक्टर को जानकारी मिलती है। ये follicular study हम मासिक स्राव के तीसरे दिन से करना शुरू कर देते हैं। इसको हम बेसलाइन स्कैन कहते हैं। इस बेसलाइन स्कैन में हमें पता चलता है कि अंडाशय में पहले ही स्थित कुछ सिस्ट है क्या, और सिस्ट का पता follicular study के टाइम रहना बहुत ही ज़रूरी होता है। और इसके बाद हम सातवें दिन से follicular study करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि सातवें दिन तक डोमिनेंट फॉलिकल का सिलेक्शन हो जाता है। फिर उसकी ग्रोथ हम ट्रैक करते रहते हैं एवरी ऑल्टरनेट डे, यानी कि हर एक दिन छोड़ के हमें क्लिनिक जाना पड़ता है हमारी फॉलिकल की ग्रोथ ट्रैक करने के लिए और फॉलिकल नापने के लिए। जब फॉलिकल 16 मिलीमीटर का हो जाता है तो डॉक्टर आपको रोज़ follicular study के लिए बुलाएगा और जब तक आपका Ovulation नहीं होगा तब तक रोज़ आपको hospital में Ovulation देखने के लिए जाना पड़ेगा। हमें मालूम है follicular study Ovulation के बारे में एक्यूट सही जानकारी देने का एक सबसे अच्छा तरीका है, लेकिन उसके डिसएडवांटेज भी है, क्योंकि follicular study के लिए हमें बार-बार क्लिनिक जाना पड़ता है, hospital जाना पड़ता है, वहाँ का वेटिंग टाइम रहता है, वहाँ बैठना पड़ता है और वो follicular study होने तक हमारा काफ़ी टाइम hospital में व्यस्त हो जाता है। इसके साथ ही वो बार-बार करने से हमारा मेंटल प्रेशर बढ़ जाता है, तनाव आ जाता है, एंजाइटी हो जाती है और इसकी वजह से हमारी फर्टिलिटी कम हो जाती है। और जब Ovulation के टाइम डॉक्टर साहब को रिलेशन रखने के लिए बोलेंगे, साथ में रहने के लिए बोलेंगे, तब इंटरकोर्स करने की इच्छा बहुत कम हो जाती है। और इसके साथ ही फॉलिकुलर सोनोग्राफी जब हम योनि मार्ग से करते हैं तो वो ज़्यादा एक्यूरेट होती है।
लेकिन लड़कियां इसके लिए शर्माती है, उनकी प्राइवेसी थोड़ी सी इसमें कम हो जाती है और उसके साथ ही ये प्रोसीजर थोड़ा सा इन्वेजिव लगने के चांसेस होते हैं। इसलिए आप जब आईयूआई प्लान कर रहे हो या IVF प्लान कर रहे हो तो ही हम follicular study के लिए आपको hospital आने के लिए कहते हैं। अदरवाइज आपकी साइकिल नॉर्मल है या थोड़ी डिस्टर्ब भी है तो भी घर बैठे ovulation monitoring हम कर सकते हैं और इसके लिए हम ovulation kit का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो घर बैठे ओव्यूलेशन की जानकारी लेने के लिए मैं यूजुअली इनीटो digital ovulation kit का इस्तेमाल करने के लिए बोलती हूँ, क्योंकि इस किट में हमें दो हार्मोन्स के बारे में पता चलता है जो ओव्यूलेशन के दरमियान बढ़ जाते हैं। जो पहला हार्मोन है वो Estrogen है और Estrogen ovulation से तीन से चार दिन से बढ़ना शुरू हो जाता है और ये भी ये ovulation kit मेजर करता है। और उसके साथ ही एलएच हार्मोन जो ओव्यूलेशन से 24 टू 36 घंटे पहले सर्ज होता है वो भी ये इनीटो मेजर करता है। और इसलिए इनीटो ovulation kit जो डिजिटल है वो हमें तीन से चार दिन पहले ओव्यूलेशन के बारे में जानकारी देता है। ये ovulation kit के बारे में जानने के लिए अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, वो लिंक पे क्लिक करो और ये किट के बारे में जान लीजिए। इस टॉपिक पे आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारे pregnancy, infertility and gynaec related videos ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।